Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखने वाले हैं related to preparation of haloalkanes. इसके लिए हमने एक मेथड यूज किया था P C L five, gaseous state में भी और सॉलिड स्टेट में भी। उसको थोड़ा सा पहले रिकॉल कर लेते हैं। पी सी एल फाइव जब आपका गैसियस स्टेट में होता है तब यहाँ पर क्या बनता है प्रोडक्ट? प्रोडक्ट हमारा बनता है रिटेंशन का प्रोडक्ट। इससे आप क्या समझते हैं, रिटेंशन का प्रोडक्ट है, it means जो आपका रिएक्शन हो रहा है उसमें जो अटैकिंग रिएजेंट है वो कहाँ से अटैक कर रहा है, वो with in the molecule attack कर रहा है। इसमें जो हमारा मैकेनिज्म फॉलो होता था वो होता था एस एन आई, यानी सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन। तो ये होता था हमारा पी सी एल फाइव में जब वो गैसियस स्टेट में हो उस कंडीशन में। एक और कंडीशन क्या होती थी कि अगर हमारा P C L five solid state में है तब यहाँ पर जो हमारा प्रोडक्ट बनता था वो प्रोडक्ट बनता था इन्वर्जन का प्रोडक्ट। इन्वर्जन मतलब क्या हुआ कि जो आपका इसमें अटैकिंग रिएजेंट होगा वो बाहर से आकर अटैक करेगा, या ये समझ लीजिए कि वो पीछे से अटैक करेगा, विद इन the molecule वो अटैक नहीं करेगा क्योंकि वो मॉलिक्यूल का पार्ट नहीं होगा, वो बाहर से आकर अटैक करेगा। इसलिए जो प्रोडक्ट बनेगा सॉलिड स्टेट में वो बनेगा इन्वर्जन का प्रोडक्ट, और जो प्रोडक्ट आपका गैसियस स्टेट में बनेगा वो बनेगा रिटेंशन का प्रोडक्ट। ठीक है, तो इतनी चीजें क्लियर है। पी सी एल फाइव अगर सॉलिड स्टेट में है तब इसमें जो पूरा मैकेनिज्म आपका लग रहा है वो क्या होता है, एस एन टू। इसमें लगता है एस एन आई और इसमें एस एन टू। अब हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं इससे रिलेटेड। अगर सपोज कीजिए आपको दे रखा हो कोई सिंपल सा क्वेश्चन, जैसे अगर आपको दे दे ethanol C H three C H two O H, इसका रिएक्शन आपको बोल दे पी सी एल फाइव से कराने के लिए, तो आप प्रोडक्ट क्या फॉर्म करेंगे? प्रोडक्ट हमारा क्या फॉर्म हो जाएगा, C H three C H two C L plus P O C L three plus H C L. अगर हमने एथेनॉल का रिएक्शन कराया है पी सी एल फाइव से यानी फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड से, तो हमारा प्रोडक्ट क्या बना, C H three C H two C L plus P O C L three plus H C L. ये तो सिंपल सा क्वेश्चन था आपका, ठीक है। अगर यहीं पर आपको कोई क्वेश्चन ऐसा दे दे, सपोज कीजिए, अब ये कार्बन एटम आपका कैसा कार्बन एटम है, कुछ पहचान पा रहे हैं आप लोग? ये है कायरल कार्बन।
कायरल कार्बन एटम का क्या मतलब होता है? वैसा कार्बन एटम जिसकी चारों वैलेंसी डिफरेंट डिफरेंट हो। जैसे इस कार्बन की जो चार वैलेंसी हमने सेटिस्फाई करी है वो किससे करी है? एक तो यहाँ मिथाइल प्रेजेंट है, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ OH ग्रुप है और यहाँ पर फिनाइल है, मतलब चारों वैलेंसी आपकी डिफरेंट है। तो उस कार्बन एटम को हम क्या बोलते हैं? Chiral carbon atom. अगर कोई कायरल कार्बन एटम आपका होगा तो ही ये P C L five की जो कंडीशन है solid state and gaseous state, उसमें आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा कि कहाँ पर प्रोडक्ट आपका इन्वर्जन का बन रहा है और कहाँ पर प्रोडक्ट आपका रिटेंशन का बन रहा है। अगर हमने कोई ऐसा सिंपल सा क्वेश्चन ले लिया, जैसे ये हमने लिया था एथेनॉल, एथेनॉल में ये कोई कायरल कार्बन एटम तो है नहीं, ठीक है। तो इसमें अगर हमने इसका रिएक्शन जब कराया फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड से, तो हमारा प्रोडक्ट भी सिंपल बना C H three C H two C L P plus P O C L three plus H C L. अब यहाँ पर कुछ भी हमें रिटेंशन और इन्वर्जन देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन अगर आपको कोई कायरल कार्बन एटम दिया है क्वेश्चन में और इसके लिए अगर आपको बोल दे रिएक्शन कराने के लिए P C L five से, ठीक है, अगर सपोज कीजिए ये P C L five आपका गैसियस स्टेट में है, अब अगर आपको प्रोडक्ट बनाना है तो आपको यहाँ पर पता लगेगा कि प्रोडक्ट हमारा रिटेंशन का बनेगा, क्योंकि गैसियस स्टेट में प्रोडक्ट हमारा रिटेंशन का बनता है। तो क्या फॉर्म हो जाएगा हमारा, सी एच थ्री, यहाँ पर H, अब रिटेंशन है it means changes यहीं पर आएंगे, यहाँ पर आ गया आपका Cl, यहाँ पर हो गया आपका phenyl group plus P O C L three plus H C L, ठीक है, क्योंकि गैसियस स्टेट में रिटेंशन का प्रोडक्ट बनता है तो ये हमारा सिंपली क्या हुआ, OH यहाँ से हटा और यहाँ पर Cl आकर अटैच हो गया, तो ये प्रोडक्ट बना गैसियस स्टेट में। अगर इसी को आपको बोल दे कि सेम क्वेश्चन को आप सॉलिड स्टेट में बनाकर दिखाइए, ठीक है, अगर यही क्वेश्चन आपको सॉलिड स्टेट के लिए दे दे, अब हमारा क्या प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, P C L five in solid state. अब यहाँ पर तो इन्वर्जन का प्रोडक्ट बनेगा सॉलिड स्टेट में, तो क्या हो जाएगा, ये आपका स्ट्रक्चर पलट जाएगा, ये हो जाएगा C, यहाँ सी एच थ्री, यहाँ पर H। अब ये जो आपका OH है ना, ये इस साइड आ गया, तो अब यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये Cl यहाँ आ जाएगा अब, और ये आपका फिनाइल ग्रुप यहाँ आकर अटैच हो जाएगा, plus P O C L three plus H C L. यही तो फॉर्म होगा। रिटेंशन में तो ऐसे बन जाएगा, ये OH निकला, यहाँ Cl आकर अटैच हो गया, क्योंकि रिटेंशन में क्या होता है, आपका स्ट्रक्चर अपना जो आ, उसकी जो आइडेंटिटी है उसको रिटेन कर रहा है। बट यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो उसका पूरा स्ट्रक्चर है वो इन्वर्जन के केस में पूरा स्ट्रक्चर उसका पलट जा रहा है, ठीक है। तो क्या हो रहा है, यहाँ पर ये पलटा तो क्या हुआ, OH आपका कहाँ पर आया, यहाँ पर, तो ये बाहर निकला, इसकी जगह क्या अटैच हुआ, Cl, और ये आपका जो फिनाइल ग्रुप था ये आकर यहाँ अटैच हो गया, और रेस्ट आपका तो प्लस वैसे ही रहेगा P O C L three plus H C L. तो ये दोनों डिफरेंस आता है, इसमें प्रोडक्ट आपका बनता है रिटेंशन का ठीक है, और इसमें आपका प्रोडक्ट कैसा बनता है, इन्वर्जन का, ठीक है। तो यही यही चीजें आपको ध्यान में रखनी है कि अगर आपको कहीं पर दे रखा है कि P C L five gaseous state में है तो सिंपली आप क्या करिएगा, प्रोडक्ट में रिटेंशन का प्रोडक्ट बनाइएगा। अगर कहीं पर P C L five आपका सॉलिड स्टेट में है तब हम क्या करेंगे, तब हम इन्वर्जन का प्रोडक्ट बनाएंगे। और अगर कहीं पर क्वेश्चन में आपको लिख दिया है, बस कोई क्वेश्चन दिया है रिएक्टेंट्स है आपके, then आपको लिखा हुआ है P C L five, कुछ भी उसने मेंशन नहीं किया है कि वो सॉलिड स्टेट में है या गैसियस स्टेट में है, तो आप उसको क्या इमेजिन करेंगे कि वो गैसियस स्टेट में ही है, क्योंकि इसकी प्रायोरिटी हम हाई मानते हैं गैसियस स्टेट की सॉलिड स्टेट से। तो अगर कहीं पे मेंशन नहीं कर रखा है तो आप उसको मान के चले कि वो गैसियस स्टेट ही है। और अगर कहीं सॉलिड स्टेट दिया होगा तो वो जरूर से मेंशन कर देगा, वहां पर वो या तो एस लिख देगा या तो सॉलिड लिख देगा, आपको वो लिखकर मेंशन करेगा। तो इसी तरीके से आपको क्वेश्चंस करने हैं जो आपके एग्जाम में आएंगे। या तो ऐसे सिंपल से क्वेश्चन आए तो आप इसको डायरेक्टली ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर कुछ आपको ऐसा क्वेश्चन दे रहा है कि P C L five को गैसियस स्टेट में बताइए या सॉलिड स्टेट में, तब आपको ऐसे रिटेंशन एंड इन्वर्जन के प्रोडक्ट्स बनाने हैं। और ये सारे क्वेश्चंस आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ज़्यादा पूछे जाते हैं और ये सारे आपको बोर्ड एग्जाम्स में ज़्यादा पूछे जाते हैं। I hope आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई डाउट आ रहा है आपके मन में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.